हेलो दोस्तों, मैं हूँ Insha Sana और आप देख रहे हैं Insha sana hub। तो आप देख रहे हैं ये हमारे नीट का CRASH COURSE सीरीज चल रहा है और आज हम पढ़ेंगे किंगडम फंजाई। तो इस सीरीज में हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं kingdom fungi. Study of fungi आप जानते ही हैं, माइकोलॉजी कहते हैं। फंजाई कॉस्मोपॉलिटन होते हैं, मतलब ये पूरे अर्थ पे हर जगह प्रेजेंट होते हैं, चाहे आप एयर ले लो, वाटर ले लो, सॉइल ले लो, एनिमल्स, प्लांट्स, हर जगह। तो ये पूरा कॉस्मोपॉलिटन होते हैं। नेक्स्ट चीज, अगर स्पीशीज की बात करें तो ये पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा जो ग्लोबल डाइवर्सिटी है वो फंजाई की होती है, मैक्सिमम डाइवर्सिटी। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है मोस्टली फाउंड, ये सबसे ज्यादा होते कहाँ हैं? ये ह्यूमंस रिच सॉइल में, जिस सॉइल में ह्यूमस होती है वहां पर ये प्रेफर करते हैं वार्म और ह्यूमिड प्लेस में ग्रो करना। इन्हें मॉइस्चर और टेम्परेचर काफी पसंद है, जैसे लेदर में, ब्रेड में, वुड में, इन सब चीज़ों में नर्म और गर्म जगह पे इन्हें ये सब चीज़ें बहुत पसंद है। नेक्स्ट, इनका मॉर्फोलॉजिकल एंड हैबिटेट की डाइवर्सिटी बहुत तगड़ी इनके पास। नेक्स्ट है हेटेरोट्रॉफिक, ये दूसरों पे डिपेंड होते हैं फूड के लिए। तो एक एक्रोप्लिलर्स होते हैं तो इन्हें क्लोरोफिल्स नहीं होता इसमें। नेक्स्ट है cell wall. Cell wall chitin और पॉलीसैकेराइड्स की बनी होती है। इनकी एक्सेप्शन इनका एक खास है कि ओमाइसिटीज जिस जो क्लास है उसका एक मेंबर है पाइथियम, तो पाइथियम में जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज की बनी होती है, तो ये एक्सेप्शन है, याद रखिएगा, इसका क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट है अगर इसमें सेलुलर की बात करें तो इसमें यूनिसेलुलर से मल्टी सेलुलर तक सारे ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है। यूनिसेलुलर में एक ऑर्गेनिज्म है, एक्सेप्शन यीस्ट हमारा है। यीस्ट का साइंटिफिक नेम है सैक्रोमाइसिस, जिससे ब्रेड और बियर बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है फंजाई के और भी काफी यूज हैं। फंजाई को एंटीबायोटिक्स बनाने में यूज लिए गया है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने सबसे पहले एक फंजाई ली प्लेटनिसिलियम और उससे पेनिसिलियम का फॉर्मेशन किया। पहला एंटीबायोटिक इससे ही बना। एंड देन है नेक्स्ट फंजाई। फंजाई के यूजफुल फोर्स भी है एंड हार्मफुल भी है। यूजफुल एंटीबायोटिक, कुछ फंजाई एडिबल भी होते हैं, जैसे मशरूम हम खाते हैं। नेक्स्ट है डिकम्पोजर, मिनरल साइक्लिंग में, इन सब चीज़ों में ये काफ़ी यूजफुल है। देन हार्मफुल है, इसमें डिजीजेस काफ़ी हैं प्लांट में तो एनिमल में भी। नेक्स्ट है टूडल स्टूल के बारे में एक दे रखा है कि टूडल स्टूल एक पॉइजनस मशरूम होती है। एक अगर वर्ल्ड की सबसे पॉइजनस मशरूम की बात करें तो एमेनिटम मस्केरिया ये होती है। एमेनिटम मस्केरिया पूरी तरीके से हॉलोनोजेनिक होती है, किसी की मत्थी ब्रश कर सकती है तो वो वर्ल्ड का सबसे मोस्ट पॉइजनस चीज़ है, क्वेश्चन आया हुआ है। ये जो बॉडी होता है फंजाई का, ये फिलामेंटस बॉडी होता है। फिलामेंटस बॉडी मतलब थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर। जैसे मैं आपको दिखाऊं जूम करके तो ये रहा, ये जो आप देख रहे हैं ये हाइफी होता है। ये जो आप देख रहे हैं हाइफा है। हाइफा अगर सिंगल फिलामेंट है तो हाइफा, तो ये जो पार्ट हो गया ये हाइफा। अगर दोनों को इंक्लूड कर दे तो इसे हाइफी बोलेंगे। अगर एक से ज्यादा हाइफा है तो उसे हाइफी बोलेंगे। अगर ये पूरा जो नेटवर्क हम देख रहे हैं हाइफी का, इसे बोलते हैं माइसीलियम। तो तीन चीजें हमने यहाँ पे देखा, एक हाइफी, एक हाइफा और एक हाइफी और एक तीसरा है माइसीलियम। हाइफा उसे बोलेंगे जो सिंगल फिलामेंट है, hyphae more than one hypha and mycelium network. Next है माइसीलियम के दो टाइप होते हैं on the basis of filament, एक सेप्टेट, एक दूसरा है एसेप्टेट जिसे बोलते हैं सिनोसिटिक हाइफी। एसेप्टेट जिसमें क्रॉस वॉल एब्सेंट होते हैं इन्हें एसेप्टेट बोलते हैं। नेक्स्ट है सेप्टेट जिसमें क्रॉस वॉल प्रेजेंट होते हैं। जैसे इस तरीके का फिलामेंट होगा और इसके बीच में सेप्टेट क्रॉस वॉल्स प्रेजेंट होंगे। इसके एग्जाम्पल बहुत खास हैं जो कि पूछे जाते हैं। इसके एग्जाम्पल्स हैं एस्कोमाइसिटीज, बेसिडोमाइसिटीज और ड्यूटेरोमाइसिटीज। ये सेप्टेट के एग्जाम्पल होते हैं जिसमें ब्रांचिंग होती है। एसेप्टेट अगर पूछा जाए तो एसेप्टेट का एग्जाम्पल एक ही होता है, फाइकोमाइसिटीज, जिसमें सिनोसाइटिक हाइफी प्रेजेंट होता है। इसके बीच बीच में मल्टी न्यूक्लियस होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म होता है, कंटिन्यूअस जो ट्यूब होती है उसमें। नेक्स्ट इसी को बोलते हैं सिनोसाइटिक हाइफी। नेक्स्ट आगे अगर हम बात करें तो आगे हम देखें तो इसका जो म्यूट ऑफ न्यूट्रिशन होता है वो सेप्रोफाइटिक भी होती है, डेड और डिकेड ऑर्गेनिज्म पे ही होते हैं। नेक्स्ट है पैरासिटिक होते हैं, खुद को तो फायदा पहुंचाते हैं, खुद को तो न्यूट्रिशन लेते हैं, लेकिन जिस पे डिपेंड होते हैं होस्ट प्लांट पे उसे नुकसान पहुंचाते हैं लिविंग होस्ट पे। नेक्स्ट है सिम्बायोटिक, दोनों को फायदा। सिम्बायोटिक सबसे ज्यादा जो हेटेरोट्रॉफिक होते हैं मोस्ट ऑफ द फंजाई, उसमें सबसे ज्यादा प्रीफर होती है सिम्बायोटिक। सिम्बायोटिक में लाइकेन और माइकोराइजा होते हैं, इसे समझेंगे। लाइकेन में फंजाई और एल्गी ये दो पार्ट हैं। फंजाई एल्गी को प्रोटेक्शन करती है और मिनरल और वाटर देती है, तो फूड का फॉर्मेशन करना और दोनों मिलके साथ में रहेंगे, तो ये लाइकेन का है। नेक्स्ट है माइकोराइजा। माइकोराइजा में फंजाई और रूट्स ऑफ हायर प्लांट्स ये दोनों साथ में होते हैं। फंजाई उन्हें प्रोटेक्शन और मिनरल वाटर प्रोवाइड कराती है और वहीं जो रूट्स होती है हायर प्लांट्स के वो फूड प्रोवाइड करते हैं। तो ये पार्ट हमारा यहाँ कंप्लीट होता है और अब बात करते हैं हम रिप्रोडक्शन के बारे में।
रिप्रोडक्शन बेसिकली इसमें आता है वेजिटेटिव, एसेक्सुअल और सेक्सुअल, तीन तरीके के रिप्रोडक्शन यहाँ चल रहे हैं। पहला अगर देखें वेजिटेटिव, तो वेजिटेटिव में चाहे फ्रेगमेंटेशन या फिजन या बडिंग, इसके ये हो सकते हैं। नेक्स्ट है, पहला है फ्रेगमेंटेशन, इसमें माइसीलियम फंजाई होती है। यीस्ट जो है ये फिजन और बडिंग होता है इसमें। तो नेक्स्ट है एसेक्सुअल की अगर बात करें तो दो स्पोर का फॉर्मेशन करेगा तो स्पोरेंजियम स्पोर और नहीं तो कोनेडियम। जो स्पोरेंजियम स्पोर होता है वो इंडोजीनस होता है, खास बात है, और जो कोनिडिया है ये एक्सोजीनस होता है। ये हम जो एंडोजीनस और एक्सोजीनस की बात करें, एंडोजीनस को जो बाहर से जो नहीं दिखाई दे रहा है उसे बोलेंगे इंडोजीनस, और अगर वो बाहर से दिखाई दे रहा है तो उसे बोलेंगे एक्सोजीनस। इंडोजीनस का एक ही एग्जाम्पल है फाइकोमाइसिटीज, बाकी सारे जो भी हैं वो सब एक्सोजीनस में आते हैं। स्पोरेंजियोस्पोर में दो स्पोर हैं, जूस्पोर, एप्लेनोस्पोर। जूस्पोर मोटाइल होता है, एप्लेनोस्पोर नॉन मोटाइल होता है। सेक्सुअल स्पोर में तीन चीज की बात करेंगे, ऊस्पोर, एस्कोस्पोर और बेसिडियोस्पोर। यहाँ पे इसे कैसे बात कर, याद रखें तो ऊस्पोर, एस्कोस्पोर और बेसिडोस्पोर को, तो इन तीनों को कैसे याद रखेंगे तो वो हो जाएगा double O A S B A O S बस, ठीक है। तो नेक्स्ट ये हो गया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड नेक्स्ट है ये लाइफ साइकिल की सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे परफॉर्म की जा रही है। इसमें होता क्या है कि जो हैप्लॉइड स्पोर है वो आगे जाके पहले तीन स्पोर आप समझ लें प्लाज्मोगैमी और कैरियोगैमी के बारे में। प्लाज्मोगैमी साइटोप्लाज्मिक फ्यूजन बोलते हैं, मतलब फ्यूजन हो रहा है इसमें प्रोटोप्लाज्म का। दो मोटाइल और दो नॉन मोटाइल गैमिट इसमें यहाँ पे हो सकते हैं, ये जो गैमिट्स दे रखा है। नेक्स्ट है अगर ये दोनों फ्यूज जब फ्यूज करेगा तो न्यूक्लियस बनाएगा टू एन, तो यहाँ पे टू एन को बोले कैरियोगैमी को। नेक्स्ट बोले म्यूसिस का फॉर्मेशन, म्यूसिस हैप्लॉइड स्पोर का फॉर्मेशन करेगा। तो कुछ यहाँ पे ऐसा कुछ प्रोसेस यहाँ पे चलता है। यहाँ पे कुछ स्टेट है जो हमें याद रखनी है, एक तो प्लाज्मोगैमी, एक तो कैरियोगैमी, इन दोनों के बीच का एक स्टेज है जिसे बोलते हैं डाइकैरियन, और जो कैरियोगैमी और मायोसिस के बीच का स्टेज है वो सिंकैरियन, इस गैप को हम बोलते हैं डाइकैरियन। तो फाइकोमाइसिटीज जो है ये गैपिंग बहुत कम होती है, नो गैप टाइम टाइम में होता है। प्लाज्मोगैमी और कैरियोगैमी के बीच में बहुत शॉर्ट टाइम इसे बोल सकते हैं, और लॉन्ग टाइम बोल सकते हैं एस्को और बेसिडियो में जिसे लॉन्ग टाइम बोलते हैं, उसी ज़्यादा टाइम को इनडिटर्मिनेट डाइकैरियोटिक स्टेज एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। तो ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। एक चीज़ और, जो फ्रूटिंग बॉडी होती है वो जिसमें सारे स्पोर का फॉर्मेशन होता है जिस बॉडी में, उसे बोलते हैं फ्रूटिंग बॉडी। जिस स्ट्रक्चर में फॉर्मेशन होता है होता है उसमें बोलते हैं फ्रूटिंग बॉडी। तो अब आगे बढ़ते हैं, फंजाई का क्लासिफिकेशन किए गया, किस बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया गया, जो कि मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम कि माइसीलियम किस टाइप का है सेप्टेट है कि ए सेप्टेट है। नेक्स्ट है स्पोर फॉर्मेशन मतलब स्पोर फॉर्मेशन मतलब टाइप ऑफ़ रिप्रोडक्शन नेक्स्ट है फ्रूटिंग बॉडी फ्रूटिंग बॉडी का टाइप कैसा है? तो इसमें चार की हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन में, एक phycomycetes ascomycetes basidiomycetes and deuteromycetes पहली है फाइकोमाइसिटीज स्टार्ट करते हैं। एल्गल फंजाई से बोलते हैं, नीट में क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट है लोअर फंजाई भी इसे बोलते हैं। एंड फाइकोमाइसिटीज को जनरली एक्वेटिक हैबिटेट में पाए जाते हैं, जो कि सड़े गले फ़ूड वगैरह जो होते हैं मॉइस्ट फ़ूड होते हैं उन सब चीज़ों पे ये जनरली प्रेजेंट होते हैं। ये पैरासाइट्स भी हैं प्लांट पे। नेक्स्ट है माइसीलियम जो कि सिनोसेटिक होता है और जो कंटिन्यूअस ट्यूब में मल्टी न्यूक्लिएटेड पाया जाता है एसेप्टेड या क्रॉस वॉल होती हैं, वो एबसेंट होती हैं। देन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है, या तो वो जूस्पोर से हो या ए प्लेनोस्पोर से हो जूस्पोर मोटाइल होता है ए प्लेनोस्पोर नॉन मोटाइल होता है। स्पोर्स नेक्स्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसमें uh, ये गैमी गैमिटेजियल कॉपुलेशन होता है। गैमिटेजियल कॉपुलेशन का मतलब होता है जो मोटाइल होते हैं उसके बीच का फिजन होता है। ये इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है। आइसोगैमस अगर है मॉर्फोलॉजी में सिमिलर है एनाइसोगैमस जो डी सिमिलर है, जो चीज़ें आपको याद रखनी है कि जाइगोमाइसिटीज आइसोगैमस से और ऊमाइसिटीज ऊ गैमस से। एग्ज़ाम्पल इसके कुछ खास हैं म्यूकर राइजोपस एंड ऑल्ब्यूगस ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है तो एग्ज़ाम्पल आप याद रखिएगा एग्ज़ाम्पल आता है। नेक्स्ट है एस्को एस्कोमाइसिटीज एस्कोमाई एस्को मतलब होता है सैक सैक फंजाई इसे बोलते हैं। एस, इसमें आगे आप पढ़ेंगे इसमें एस्कस होता है कि इसमें एस्को इसको स्पोर भरे होते हैं ये सेक्सुअल स्पोर होते हैं। जैसा हमने देखा था ओ एस प्लस तो वो क्या एस्को मोड ऑफ़ न्यूट्रिशन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट एकदम लास्ट जो कॉपोपोलस है वो बहुत खास है जो डंग होते हैं जो गोबर होता है उसे उस पर कॉपोपोलस होते हैं। नेक्स्ट है यूनिसेलुलर यूनिसेलुलर मल्टी सेलुलर भी होता है, वो यीस्ट होता है। बाकी जो भी होते हैं, वो सब मल्टी सेलुलर होते हैं। आगे देखते हैं कि जो माइसिलम होता है, वो सेप्टेट होता है, ब्रांच होता है यूनिन्यूक्लिएटेड होता है, जो एस एसेक्सुअल होता है, कोनिडिया से कर सकता है, सेक्सुअल होते हैं, वो एस्को स्पोर होता है, एस्कोकार्प जो होते हैं, उसमें चार एस्कस होते हैं। और तो ये हमारा ये हो गया एंड इसके कुछ एग्जाम्पल हैं एस्पर्जिलस होता है क्लेविसेप्स होता है न्यूरोस्पोरा होता है, इसके अलावा मॉरल्स ट्राफल्स और पेनिसिलियम और प्रेजेंट है। न्यूरोस्पोरा के बारे में कुछ खास बातें कि ट्रोफोफिला ऑफ़ प्लांट किंगडम इसे बोलते हैं। इसे, इसके साथ ही इसे बोलते हैं, इस पे जो एक्सपेरिमेंट किया गया था वन एंजाइम थ्योरी ये सब जो था तो उन सब में काफ़ी यूज़ किया जाता है। जनरली अगर पूछा जाए कि कौन सा ऐसा क्लास है फंजाई का जिसका यूज़ हम बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में तो वो होगा न्यूरोस्पोरा। बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉरल्स और ट्रफल्स जो है तो ये जो है जो ट्रफल्स हैं, मॉरल्स और ट्रफल्स ये दोनों खाने में काम आते हैं, बहुत डिलीशियस होते हैं। एंड पेनिसिलियम जिससे एंटीबायोटिक बनाई जाती है तो ये है हमारा एस्कोमाइसिटीज। अब हम आगे बढ़ते हैं बेसिडियोमाइसिटीज पे। तो बेसिडियोमाइसिटीज को क्लब फंजाई बोला जाता है क्योंकि इसके जो बेसिडिया होते हैं वो क्लब से शेप के होते हैं, इसलिए इसे क्लब फंजाई बोलते हैं। Bracket fungi, puff balls, mushroom वगैरह इसमें आता है। ये कहाँ पे होते हैं? ये सॉइल पे होते हैं, सॉइल पे या डिके मटेरियल वगैरह पे, इन सब चीज़ों पे जनरली प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे एनसीईआरटी में कुछ चीज़ें दे रखी हैं। लॉक्स और ट्री स्टेम के बारे में, जो पेड़ का पेड़ का ऊपर का पार्ट होता है उसे लॉक्स बोलते हैं, नीचे के पार्ट को स्टम्प्स बोलते हैं। नेक्स्ट पैरासाइट्स भी होती हैं, स्मर्ट और रस्ट। स्मर्ट मतलब जो स्टीलॉक को और जो रस्ट जो होता है वो पेनिसिलिया में होता है। नेक्स्ट है माइसीलिया जो सेप्टेट होती है और ब्रांच्ड होती है, यूनिन्यूक्लियस और बाइन्यूक्लियस होती हैं, वेजिटेटिव फ्रेगमेंटेशन होता है, एसेक्सुअल स्पोर्स एब्सेंट होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रेजेंट होता है, याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सेक्सुअल ऑर्गन ऑर्गन्स इसमें एब्सेंट होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कुछ प्रोसेस है जो पूछे तो नहीं जाते, लेकिन आप याद रखोगे कि इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो सेमेटोगैमी और स्पर्मेटोजाइजेशन से, मतलब जो इसमें फॉर्मेशन हो, फ्यूजन होता है वो इन दोनों से हो सकता है। नेक्स्ट है बेसिडियोस्पोर, इसमें एक बेसिडियोकार्प में चार बेसिडियोस्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। तो इसका एग्जाम्पल है एगेरिकस, हमने ऊपर देखा है पक्सीनिया वगैरह। तो अगर कुछ टर्म्स इसमें आते हैं, क्लैम कनेक्शन और डॉलीपोर स्टम और पैरेंथेस्पोर, ये सब बेसिडियोमाइस्पोर में इसको यूज किया जाता है। इन सब चीज़ों में इतना डिटेल में नहीं जाइए, CRASH COURSE हो रहा है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं ड्यूटेरोमाइसिटीज। इसमें इनपरफेक्ट फंजाई बोला जाता है। इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। एब्सेंट क्या कहें कि अननोन होते हैं, इसे कहेंगे अननोन होता है, इसे पाया नहीं जाता, देखा ही नहीं गया आज तक। नेक्स्ट है वेजिटेटिव इसमें प्रेजेंट होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है। माइसीलियम की बात जाता है कि सेप्टेट और ब्रांच्ड होती है। रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल कोनिडिया से होगा, सेक्सुअल अननोन है, आज तक नहीं पता चला।
नेक्स्ट अगर कोई स्पेशीज आने वाले साल में डिस्कवर होती भी है, जैसे एक्स एक स्पेशीज लिया है, एक स्पेशीज वाई लिए हैं तो ए सेक्सुअल अगर कर रहा है तो कोनिडिया से ही कर रहा है, हमने देखा, और ए सेक्सुअल है तो कोनिडिया से ही। अगर वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहा है तो एक को तो एक्सकोमाइसिटीज में रख देंगे, एक को बेसिडियोमाइसिटीज में रख देंगे, उसके फीचर्स को देखते हुए। तो ऐसा किया जाता है कि अगर आगे वाले टाइम में अगर कोई डिस्कवरी होती है तो उसे एस्को या बेसिडिया में हम डाल देंगे। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स। पहले न्यूट्रिशन देख लें क्या होता है। Saprophytic, parasitic, decomposers of litter, इन्हें मिनरल्स साइक्लिंग में भी बहुत अच्छा यूज किया जाता है, हेल्प करते हैं ये। एग्जाम्पल तीन काफी एग्जाम्पल हैं, बहुत बार पूछे गए हैं, अल्टरनेरिया, कॉलिटोट्रिकम और ट्राइकोडर्मा। ट्राइकोडर्मा रिंगवॉर्म होती है इससे, और ये सब है। तो ये हमारा यहीं पे किंगडम फंजाई एंड हुआ। तो आने वाले जो लेक्चर्स होंगे उसमें हम वायरस, वायरॉइड और लाइकेंस और सब देखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में बत-, ज़रूर बताएँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप पे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें हमारे CRASH COURSE के लेटेस्ट नोटिफिकेशन को जानने के लिए। Thank you so much for watching this video. Have a nice day. Bye.